हेलो चिल्ड्रन, हम आज पढ़ने जा रहे हैं चैप्टर fraction. इसमें हम सबसे पहले addition को लेंगे, लेकिन ये fraction को प्लस करने से पहले, ऐड करने से पहले मैं आपको मीनिंग बताना चाहूँगी fraction होता क्या है। कोई भी चीज़ हमारे पास है, उसके हम कितने भी पार्ट्स करते हैं, two three four five six, six part हमने किए और अब हम इसके कर देते हैं, ये तो ट्वेल्व हो गए, सिक्स नीचे हो गए, सिक्स ऊपर हो गए। इनमें से हम फोर शेडेड पार्ट कर देते हैं। अब हमें कोई कहे कि इसका fraction लिखिए, तो जितने टोटल पार्ट्स है वो तो नीचे लिखे जाएंगे, ट्वेल्व थे, फोर हमारे शेडेड पार्ट है, ये ऊपर आएगा, तो फोर अपॉन ट्वेल्व ये बनेगा fraction. यानी कि नीचे टोटल नंबर होता है और उसका जो पार्ट होता है वो ऊपर होता है, और ये होता है होल नंबर। अब इसको करने का तरीका क्या है, जब हमें कोई भी इम्प्रॉपर fraction बनाना हो, ये मिक्स्ड नंबर है जिसमें होल नंबर भी हो और fraction भी हो, तो वो मिक्स्ड नंबर कहलाता है, यानी कि mixed, M I X E D, mixed number. इसे हमें इम्प्रॉपर में बदलना होता है। उसका तरीका क्या है, इस डिनोमिनेटर से इसको आप मल्टीप्लाई करेंगे। क्या करेंगे, मल्टीप्लाई। नाइन थ्री या ट्वेंटी सेवन, फिर जो यहाँ पर आंसर आएगा, प्रोडक्ट आएगा, उसमें इसको हम करेंगे प्लस। नाइन थ्री या twenty seven, twenty seven and two twenty nine, twenty nine upon nine, plus का साइन लगाएंगे। सिक्स वन जा सिक्स और सिक्स और फाइव इलेवन, इलेवन अपॉन सिक्स। अब ये हमारे इम्प्रॉपर बन गए। इसके बाद हमें क्या करना होता है, रफ वर्क करिए जरूर आप, और हमें इनका एलसीएम निकालना होता है। एलसीएम निकालने के दो तरीके हैं, या तो हम इन दोनों टेबल को लिख लें जहां हमें लगेगा कॉमन नंबर इनमें आ गया है। नाइन वन जा नाइन, नाइन टू जा एटीन, नाइन थ्री जा ट्वेंटी सेवन, नाइन फोर जा थर्टी सिक्स, नाइन फाइव जा फोर्टी फाइव, नाइन सिक्स जा फिफ्टी फोर, नाइन सेवन जा सिक्सटी थ्री। इतना ही लिखते हैं। अब हम सिक्स का लिख लेते हैं। सिक्स वन जा सिक्स, सिक्स टू जा ट्वेल्व, सिक्स थ्री जा एटीन, सिक्स फोर जा ट्वेंटी फोर, सिक्स फाइव जा थर्टी, सिक्स सिक्स जा थर्टी सिक्स, सिक्स सेवन जा फोर्टी टू, सिक्स एट जा फोर्टी एट, सिक्स नाइन जा फिफ्टी फोर। देखो अब ए, ए, इसमें एटीन आ रहा है, ट्वेल्व तो इसमें नहीं है, तो एटीन हमारा ये दोनों का कॉमन नंबर बन गया। एक तरीका तो है ये एलसीएम निका, कॉमन इनका फैक्टर पाना पाने का। दूसरा होता है एलसीएम। एलसीएम निकालने के लिए हमें क्या करना होता है, ऐसे किसी कॉमन नंबर से इन्हें डिवाइड करना होता है। तो थ्री थ्री जा नाइन, और दोनों में जो चले वो नंबर हमें करना चाहिए। अगर सारों में नहीं चल रहा तो कम से कम ज़्यादा से ज़्यादा में चले, और ज़्यादातर आप प्राइम नंबर से करें तो इजी रहता है। थ्री वन जा थ्री और ये टू, टू वन जा टू। फिर जो ये वाले नंबर्स होते हैं इन्हें हमें मल्टीप्लाई करना होता है। थ्री थ्री जा नाइन, नाइन टू जा एटीन। देखो दोनों में एटीन ही आंसर आएगा, यहाँ भी एटीन है और यहाँ भी एटीन है। कोई सा भी एक तरीका जो आपको इजी लगता हो वो आप इसमें लगा सकते हैं। अब हमें क्या करना है, ये डिनोमिनेटर दोनों का कॉमन होगा। अब इसको इससे डिवाइड करना है। क्या करना है, डिवाइड करना है। नाइन टू जा एटीन, टू बार चला, और इसको इससे मल्टीप्लाई करना है। जो यहाँ पर आएगा इसको करेंगे मल्टीप्लाई। अब ट्वेंटी नाइन को टू से करना है, टू नाइन जा एटीन, वन कैरी, टू टू जा फोर, फोर वन फाइव, तो यहाँ आएगा फिफ्टी एट। प्लस का साइन लगाइए। अब ये सिक्स का टेबल एटीन में चलेगा थ्री बार, सिक्स थ्री जा एटीन। थ्री बार आने के बाद इसे हमें क्या करना होगा, मल्टीप्लाई करना होगा, तो आएगा थर्टी थ्री। अब हमें इन्हें प्लस करके लिखना होता है, तो एट और three eleven, five one six, six और थ्री नाइन अपॉन एटीन। अब ये इम्प्रॉपर फ्रैक्शन में आया क्योंकि न्यूमरेटर इसका बिगर है, तो हमें इसे मिक्स्ड में कन्वर्ट करना पड़ेगा। एटीन से आप इसे डिवाइड करिए तो एटीन का टेबल कितनी बार चलेगा, फाइव टाइम चलेगा। एटीन फाइव या नाइन्टी होता है, वन। तो ये आंसर हमारा आएगा। हमेशा जो क्वोशंट होता है ये होल नंबर, रिमाइंडर न्यूमरेटर बनता है और ये हमारा बनता है denominator. This is the answer. I hope कि समझ। अब चलिए हम करते हैं सब्ट्रैक्ट। पहले का प्रोसीजर बिल्कुल वही है। एट फोर जा थर्टी टू, एट फोर जा थर्टी टू हुआ। थर्टी टू में हम ये करेंगे प्लस, ये बना thirty seven upon eight. Two two जा फोर, फोर और वन फाइव, फाइव अपॉन टू। अब हम इनका एलसीएम निकाल लेते हैं, एट और टू, टू का टेबल दोनों में चल जाएगा। टू फोर जा एट, टू वन जा टू। इसमें फिर हम टू चलाएंगे। प्राइम नंबर को कोशिश करिए, मिस्टेक नहीं होगी आपकी कभी भी। टू टू जा फोर और फोर टू जा एट, एट हमारा ये कॉमन नंबर आया। एट वन जा एट, वन टाइम चल रहा है तो थर्टी सेवन का थर्टी सेवन आएगा। अब यहाँ पर हमें देखना है आपने कि टू का टेबल एट में कितनी बार चला, टू फोर जा एट, फोर बार चला। तो अब हम मल्टीप्लाई करना है, तो फोर फाइव जा ट्वेंटी। अब माइनस करेंगे, सेवन में से जीरो गई, सेवन का सेवन और three minus two one, seventeen upon eight आया। अब हमें इसे मिक्स नंबर में जवाब देना होगा आंसर के लिए। एट टू जा सिक्सटीन, सेवन माइनस सिक्स वन, तो यहाँ पर आंसर बनेगा टू, ये होल नंबर बनेगा, ये वन न्यूमरेटर और ये नीचे हमारा denominator. This is the answer. I hope कि ये आपको क्लियर हो गया।
मल्टीप्लाई हो गया होगा।
बहुत इजी होता है फ्रैक्शंस में, सीधे मल्टीप्लाई करना होता है और कुछ भी नहीं करना होता। इसको लिखिए और वो भी न्यूमरेटर को न्यूमरेटर से, डिनोमिनेटर को डिनोमिनेटर से। फोर वन जा फोर और फाइव टू जा टेन। अब हमें ये ध्यान रखना होता है कि अगर हमारा आंसर ऐसे फ्रैक्शन के रूप में आया जो हम किसी एक से कैंसिल कर सकते हैं, कट कर सकते हैं, तो करके उसे रिड्यूस कर दीजिए। टू का टेबल चल सकता है दोनों में, तो टू टू जा फोर और टू फाइव जा ten. This with the this will be the final answer two upon five. Okay, अब हम ये देखते हैं, इसमें आप देख रहे हैं कि जो फ्रैक्शन है वो मिक्स नंबर में है, पहले इसे इम्प्रॉपर बनाना होगा। थ्री वन जा थ्री और three two five, five upon three minus two three जा six, six one seven, seven upon two. अब हमें इसे माइनस नहीं, हमें इसे मल्टीप्लाई करना है। मल्टीप्लाई की एक्सरसाइज कर रहे हैं अब, तो अब हमें इसको मल्टीप्लाई करना होगा। फाइव सेवन जा थर्टी फाइव, थ्री टू जा सिक्स। इसे डिवाइड करके हम आ, इसको मिक्स्ड फ्रैक्शन में कन्वर्ट करेंगे, तो सिक्स फाइव जा थर्टी, फाइव जीरो फाइव आ गया और हमारा आंसर क्या बनेगा यहाँ पर, फाइव होल नंबर। ये आपका न्यूमरेटर बना और ये बना आपका डिनोमिनेटर। तो दिस इज द, मान लीजिए आपको तीन नंबर को मल्टीप्लाई करना हो तब क्या करते हैं, थ्री टू जा सिक्स, सिक्स वन सेवन, पहले ये स्टेप करिए, मल्टीप्लाई का साइन लगाइए, फाइव थ्री जा, कभी कभी लगाया हुआ मिलता है, जैसे पहले मैंने लगाया वही दिए थे, दोनों तरीके से क्वेश्चन हो सकता है, लेकिन यहाँ लिखा है मल्टीप्लाई। फाइव थ्री जा fifteen, fifteen two seventeen upon five, two one जा टू और टू और वन थ्री, थ्री अपॉन टू। अब आप इसमें से सारों को एक साथ नहीं करेंगे, पहले आप दो को मल्टीप्लाई करके लिखिए। तो इनको हम मल्टीप्लाई करेंगे तो सेवनटीन सेवन जा कितना होता है, सेवनटीन वन जा सेवनटीन, सेवन टू थर्टी फोर, सेवन थ्री जा फिफ्टी वन, सेवनटीन फोर जा सिक्सटी एट, सेवनटीन फाइव जा एट्टी फाइव, सेवनटीन सिक्स जा वन हंड्रेड टू और सेवनटीन सेवन जा वन हंड्रेड नाइनटीन और फाइव थ्री जा फिफ्टीन। अब जो ये आया इसको इससे थर्ड वाले से इससे इसको मल्टीप्लाई करिए, तो यहाँ वन हंड्रेड नाइनटीन अपॉन फिफ्टीन लिखेंगे, मल्टीप्लाई थ्री अपॉन टू।
कभी भी जब भी आपको मल्टीप्लाई करना हो तो आप पहले अगर इन्हें रिड्यूस कर सकते हैं तो रिड्यूस कर लीजिए। जैसे थ्री का टेबल फिफ्टीन में आता है, लेकिन रिड्यूस करने के लिए आपको ये तरीका पता होना चाहिए कि हमेशा आप जो कैंसिल करते हैं, कट करते हैं, वो ऐसे से ऐसे होगा, डायगनली, नीचे वाले से ऊपर वाला, कभी ऐसे ऐसे नहीं होगा। बस यही चीज़ याद रखनी है। तो थ्री वन जा थ्री, थ्री फाइव जा फिफ्टीन। अब मल्टीप्लाई करेंगे तो देखो कितना इजी हो गया, वन हंड्रेड नाइनटीन जा वन हंड्रेड नाइनटीन और फाइव टू जा टेन। ये हमारा फाइनल आंसर आया। आंसर देने के लिए हमें मिक्स्ड नंबर में इसे कन्वर्ट करना होगा। टेन वन जा टेन, नाइनटीन, टेन वन जा टेन, नाइन। अब ये बना हमारा होल नंबर, नाइन बना न्यूमरेटर, टेन बना हमारा ये denominator. This is the answer. Okay, अब नेक्स्ट देखिए, ये प्रॉपर्टी है वन की। कभी भी आपको वन से अगर मान लीजिए मल्टीप्लाई करना है तो जो नंबर होता है वही उसका आंसर होता है। Fraction itself is the answer. कैसे? फोर अपॉन सेवन मल्टीप्लाई करने के लिए वन के नीचे हमें वन लगाना होगा। फोर वन जा फोर, सेवन वन जा सेवन, that is the answer. है ना कितना इजी? तो ये याद रखिए। अगर जीरो से मल्टीप्लाई करना हो तो बस एक ही फॉर्मूला याद रखिए कि जीरो जिससे मल्टीप्लाई होगा वो खुद जीरो बन जाएगा। ठीक है, तो इसलिए इसका आंसर, सॉरी ये यहाँ जीरो नहीं आएगी, वन आएगा, क्योंकि हमें जो सिंगल डिजिट होता है उसके नीचे वन लगाना होता है। तो जब हम इसको इससे मल्टीप्लाई करेंगे तो ये जीरो आएगा और तो इसको थर्टीन वन जा थर्टीन लिखा जाएगा, लेकिन आंसर में आप इसको लिखेंगे जीरो। आई होप कि आपको ये सब समझ में आ गया होगा। आगे के वीडियोस देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए। Thank you for watching the video.